हेलो फैंस आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस वीडियो में आज इस वीडियो में मैं मनी प्लांट पौधर के बारे में बात करने जा रही हूँ मनी प्लांट पेड जो आजकर सभी लोंग अपनी घर में लगाते हैं यह लगाने की इच्छा रगते हैं लेकिन मनी प्लांट लगाने का भी एक सही तरीका होता है मनी प्लांट एक ऐसा पौधा है जो घर में धन और सुक संपती को बढ़ाता है तो हमें मनी प्लांट का पेड किस दिसा में लगाना चाहिए जिससे हमें हमारे घर में सुक संपती बढ़े ना कि घटने लगे तो चलिए जानते हैं दोस्तो मनी प्लांट का पेड किस दिसा में लगाए मनी प्लांट के पेड को लगाने की सही दिसा दच्छे पूर दिसा होती है जिसे की अगने कोड कहते हैं दच्छे पूर की दिसा मनी प्लांट को लगाने के लिए सरोत्तम मानी जाती है तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि हमें मनी प्लांट का पेड किस दिसा में नहीं लगाना चाहिए मनी प्लांट का पेड कभी भी इसान कोर यानी उत्तर पूर दिसा में भूर के भी ना रखे जमीन पे इसे ना फैलाएं जब भी हम money plant लगाएं तो हमें ध्यान देना है कि money plant के पेड़ को उपर के और लेके जाएं ना कि उसके पेड़ को पूरा नीचे फैल ले दे और next is कि घर के अंदर लगाएं आपने देखा होगा money plant को बहुत दूंग अपने गेट के पाहर लगा लेते हैं लेकिन ये सही तरीका नहीं है दोस्तों आप हमेशा money plant के पेड़ को घर के अंदर लगाएं क्योंकि सब लोग घर में धन समपती जाते हैं ना कि घर के पाहर इसल money plant की कोई भी पत्ती आपको सूखी हुई या पेली दिखती है तो उसे तुरंत ही हटा दे उसे कभी मुर्जाने ना दे और money plant के पेड़ को पूर पच्छम दिसा में भी ना लगाएं इससे हमारे घर में सीहत और रिक्स्तों में भी नुकसान होता है क्योंकि money plant पेड़ लगा जाए और सही तरीके से रखा जाए तो ये घर में बहुत ही फायदा करता है घर में धन सुख संपती को बढ़ाता है इसलिए आप अगर और अगर आप money plant का पेड़ काच की पूतल में लगा रहे हैं तो आपको इस बात का ध्यान देना है कि उसकी जड़े है वो ना द देखें आप अगर money plant को काच की पूतल में लगाए है तो उसकी नीचे के portion को अच्छे से cover कर दे ओके friends आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा होगा या money plant से related आपको कुछ और जानकारी चाहिए होगी तो आप मुझे comment कर सकते हो और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसं दाया हो तो please like, comment, share और subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि आपको मेरे next वीडियो का update मिलता रहे Okay friend, thank you for watching me. Bye Bye